अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर 18 MDCAT chemistry का, और इस चैप्टर का नाम है chemistry of life. इस चैप्टर के हम MCQs को आज डिस्कस करने लगे हैं। अगर आपने इस चैप्टर की थ्योरी की वीडियोस को अभी तक नहीं देखा है तो सबसे पहले जाइए, नीचे डिस्क्रिप्शन में Playlist की लिंक मौजूद है जहाँ पे आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी और वो सारी वीडियोस देख लीजिए। उसमें चैप्टर 18 की भी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, पहले वो देख लीजिए। और हाँ, अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कब सब्सक्राइब करोगे दोस्त? साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना। आज बढ़ते हैं MCQs की तरफ। सबसे पहले MCQ की अगर हम बात करें तो हमारे पास सबसे पहला MCQ है branch of chemistry that deals with the chemical process chemical processes going on in the living organisms is called. यानी chemistry की वो ब्रांच जो कि उन केमिकल प्रोसेसेस से डील करती है जो कि हमारे बॉडी के अंदर यानी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर चल रहे होते हैं, तो उस chemistry की ब्रांच का नाम क्या है? तो उस chemistry की ब्रांच का नाम है बायोकेमिस्ट्री। बायो से मुराद होता है लाइफ और chemistry मतलब chemistry of life. आगे बढ़ते हैं, MCQ number 2 में हमसे पूछा जा रहा है the group of chemical reagents that takes place in life sustaining processes is called. यानी केमिकल एजेंट्स का वो ग्रुप जो कि लाइफ सस्टेनिंग प्रोसेस के अंदर अपना रोल प्ले करता है, उस ग्रुप, उस ग्रुप ऑफ केमिकल एजेंट्स को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है फूड, क्योंकि खाने की वजह से ही तो हम जिंदा रह पाते हैं। आगे बढ़ते हैं MCQ number 3 के ऊपर। MCQ number 3 में कहा जा रहा है a material can not be termed as food unless it contains. एक मटेरियल को उस वक्त तक फूड नहीं कहा जा सकता जब तक कि उसके अंदर मैनी न्यूट्रिएंट्स शामिल ना हो, यानी कि बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स उसके अंदर शामिल ना हो। सिर्फ Carbohydrates होगा तो फूड नहीं कहलाएगा, सिर्फ Carbohydrates के सिर्फ vitamins होगा तो भी फूड नहीं कहलाएगा। इसी तरह से बहुत सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन हो जाएगा तो फिर वो कहलाएगा फूड। जैसे कि अगर हम अंडे की बात करें तो अंडे के अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स शामिल हैं और हम उसको लेट से पराठे के साथ खा रहे हैं, तो पराठा Carbohydrates अपने अंदर रखता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि वो वीट से मिलकर बना है और उसको ऑयल के अंदर बनाया गया, तो ये बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स का कॉम्बिनेशन हो चुका है, तो इसीलिए अब ये फूड कहलाएगा। आगे बढ़ते हैं, MCQ number 4 की बात करें, a complete food is that which contain. एक कंप्लीट फूड कौन सा होता है जिसमें सारे ही इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स शामिल हों, all the important nutrients, option D right answer है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट MCQ में हमसे पूछा जा रहा है break down of complex food molecules to simpler one by the action of various enzymes is called. यानी कि जो कॉम्प्लेक्स फूड मॉलिक्यूल्स हैं, बड़े बड़े फूड मॉलिक्यूल्स हैं, उनका टूटना, बड़े बड़े फूड फूड मॉलिक्यूल्स का टूटना छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स के अंदर Enzymes के एक्शन के थ्रू, ये प्रोसेस क्या कहलाता है? तो ये प्रोसेस कहलाता है डाइजेशन। डाइजेशन यानी क्या हमारी बॉडी जो हजम करती है। आगे बढ़ते हैं, अगर एमसीक्यू नंबर सिक्स की बात करते हैं तो एमसीक्यू नंबर सिक्स के अंदर लिखा हुआ है पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन और वो सब्सटेंसेस जो कि ये सब्सटेंसेस प्रोड्यूस करते हैं upon hydrolysis are called as. ये सीधा सीधा डेफिनेशन है Carbohydrates की, क्योंकि Carbohydrates में हमने पढ़ा था कि इसके अंदर पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड्स होंगे या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स होंगे, या फिर ऐसे सब्सटेंसेस जब उनको पानी के अंदर डिसॉल्व किया जाएगा तो वो टूट जाएंगे पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड में या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन में, तो इन सब को कहा जाएगा Carbohydrate. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। एमसीक्यू नंबर सेवन पे कहा जा रहा है major class of carbohydrates are. Carbohydrates की मेजर क्लासेस कितनी होती हैं? तो Carbohydrates की तीन मेजर क्लासेस होती हैं। पहली टाइप है मोनोसैकराइड्स, मोनोसैकराइड्स, दूसरी है ओलिगोसैकराइड्स और तीसरी है पॉलीसैकराइड्स। तो हमारे पास ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, जिसके अंदर थ्री टाइप्स का जिक्र हो रहा है। आगे बढ़ते हैं, एमसीक्यू नंबर एट पे लिखा हुआ है carbohydrates which can not be further hydrolyse are called. वो Carbohydrates जिनकी फर्दर हाइड्रोलिसिस नहीं की जा सकती, वो Carbohydrates क्या कहलाते हैं? तो वो Carbohydrates कहलाते हैं मोनोसैकराइड्स। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे, वो Carbohydrates, दोबारा से सेम एमसीक्यू रिपीट हो गया, वो Carbohydrates जो कि फर्दर हाइड्रोलाइज नहीं हो सकते हैं उनको कहा जाता है मोनोसैकराइड्स। नेक्स्ट एमसीक्यू है, यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन होगा मोनोसैकराइड्स का, मोनोसैकराइड्स, यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई है एमसीक्यू के अंदर। अब बात करते हैं एमसीक्यू नंबर टेन पे, carbohydrates that on hydrolysis produce more than ten monosaccharides units are called. वो Carbohydrates जो कि दस से ज़्यादा Carbohydrates फॉर्म करते हैं उन Carbohydrates को क्या कहा जाता है? तो उन Carbohydrates को कहा जाता है पॉलीसैकराइड्स। और ओलिगोसैकराइड्स वो होते हैं जो दस से लेकर दो से लेकर दस तक मोनोसैकराइड्स फॉर्म करते हैं अपॉन हाइड्रोलिसिस। नेक्स्ट एमसीक्यू में कहा जा रहा है Carbohydrates कंटेन, Carbohydrates में कौन कौन से ग्रुप शामिल होते हैं? एक सीएचओ ग्रुप होता है, कीटोनिक ग्रुप भी हो सकता है यानी कि अल्डिहाइडिक ग्रुप भी शामिल हो सकता है और कीटोनिक ग्रुप भी शामिल हो सकता है और OH ग्रुप भी शामिल हो सकता है, इसीलिए उनको कहा जाता है पॉलीहाइड्रोक्सी अल्डिहाइड या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा डी, ऑल ऑफ these.
Milk sugar is also called, जो मिल्क शुगर है यानी दूध में जो मिठास है उसको क्या नाम दिया जाता है, तो उसको कहा जाता है लैक्टोज। वो Carbohydrates है, लैक्टोज कहलाता है। आगे बढ़ते हैं थर्टीन पर, ग्लूकोज को इनमें से क्या नहीं कहा जा सकता? Glucose can not be classified as carbohydrates, glucose carbohydrate होती है। आगे आगे बात करते हैं, ग्लूकोज को हेक्सोज भी कहा जा सकता है क्योंकि ग्लूकोज के अंदर छह कार्बन एटम्स हैं। एल्डोज भी कहा जा सकता है क्योंकि ग्लूकोज के अंदर अल्डिहाइडिक ग्रुप शामिल होता है। ग्लूकोज को ओलिगोसैकेराइड नहीं कहा जा सकता, तो ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर होगा। Glucose can not be classified as oligosaccharide क्योंकि ग्लूकोज जो है वो मोनोसैकेराइड्स की टाइप में आता है और मोनोसैकेराइड्स वो Carbohydrates हैं जो कि हाइड्रोलिसिस के बाद कोई नए Carbohydrates प्रोड्यूस नहीं करते हैं। अगर हम ग्लूकोज की बात करें तो ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. अगर मैं इसको ब्रेक करता हूँ, ब्रेक करने के बाद ये कन्वर्ट हो जाएगा इथाइल अल्कोहल में C two H five O H में और साथ साथ में कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होगी। तो अगर आप देखेंगे ये ग्लूकोज किसी Carbohydrates में नहीं टूट रहा बल्कि ये टूट रहा है अल्कोहल के अंदर। तो हमने बात करी है कि Carbohydrates यानी मोनोसैकेराइड Carbohydrates ये फर्दर किसी और Carbohydrates में डिकम्पोज नहीं होते हैं, लेकिन किसी और कंपाउंड में अदर देन Carbohydrates ये डिकम्पोज हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, फिफ्टीन पे पूछा जा रहा है starch is represented by the formula. Starch को किस फॉर्मूला से रिप्रेजेंट किया जाएगा? सबसे पहले ये समझ लीजिए कि स्टार्च एक पॉलीमर है, तो पॉलीमर के फॉर्मूला के बाद एन ज़रूर लिखा होगा। पॉलीमर के फॉर्मूला के बाद एन लाजमी लिखा होगा, जिससे ये पता लगता है कि ये बहुत सारे नंबर ऑफ मोनोमर से मिलकर बना है। जितने ज़्यादा मोनोमर्स होंगे उतनी बड़ी चेन होगी। तो सबसे पहले ऑप्शन बी को और ऑप्शन ए को गलत कर देते हैं क्योंकि इसके अंदर कहीं पर भी फॉर्मूला के बाहर एन नहीं लिखा हुआ। अब रह गया ऑप्शन सी और ऑप्शन डी, तो इसके अंदर एक ही ऑप्शन करेक्ट हो सकता है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? वो ऑप्शन है ऑप्शन सी। स्टार्च बनता कैसे है? स्टार्च बनता है ग्लूकोज से मिलके। ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. अगर ग्लूकोज के बहुत सारे मोल्स, कम से कम दस से ज़्यादा मोल्स आपस में कंबाइन होंगे तो होगा क्या, ये ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स वाटर लॉस करेंगे और वाटर लॉस करने के बाद आपस में बॉन्ड बनाएंगे। जैसे कि इन्होंने एक वाटर लॉस किया, ये एक वाटर लॉस करेंगे और कन्वर्ट हो जाएंगे किस चीज़ के अंदर, C twelve H twenty two और ओ इलेवन के अंदर। यानी मैं इसको ऐसे भी करके लिख सकता हूँ, सी उसके बाद लिख सकता हूँ ट्वेल्व या सी सिक्स लिख लें, सी सिक्स और उसके बाद हमने लिखा लेट से एच ट्वेंटी टू और ओ इलेवन है, तो हमने लिखा C six H ten O five और बाहर हमने लिख दिया एन। एन यहाँ पे दो नंबर ऑफ कार्बन एटम्स आ जाएंगे तो हमने लिख दिया टू। यहाँ पर होगा क्या कि ग्लूकोज के बहुत सारे मोनोमर्स आपस में कंबाइन होके स्टार्च को फॉर्म करते हैं। इस तरह से हमारे पास ग्लूकोज के हर मोल में से एक वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट होता जाएगा और इस तरह से वो फॉर्मूला बन जाएगा C six H ten O five का। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एमसीक्यू में हमसे पूछा जा रहा है on hydrolysis of starch we get finally. Hydrolysis अगर हम स्टार्च ही करेंगे तो हमें क्या चीज़ मिलेगी? तो हाइड्रोलिसिस अगर हम स्टार्च ही करेंगे तो हमें मिलेंगे ग्लूकोज।
सेवनटीन में पूछा जा रहा है the compound found abundantly in nature, वो कंपाउंड जो कि नेचर में बहुत ज़्यादा पाया जाता है उस कंपाउंड का क्या नाम है? वो ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, सुक्रोज है या सेल्यूलोज है? सेल्यूलोज सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ये हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि सेल्यूलोज शामिल होता है प्लांट्स के अंदर, पत्तों के अंदर, लीव्स के अंदर और इस तरह झाड़ियों वगैरह वगैरह के अंदर। तो ये सेल्यूलोज हर जगह पे आपको मिल जाएंगे, बहुत ज़्यादा कसरत के साथ में मिल जाएंगे फॉरेस्ट के अंदर और शहरों के अंदर भी। आगे बढ़ते हैं एटीन पे, Carbohydrates may be regarded as, carbohydrate को इनमें से क्या कहा जा सकता है? एरोमेटिक कंपाउंड, तो Carbohydrate एरोमेटिक नहीं होते और साथ साथ में एलिसाइक्लिक यानी कि along with cycle cyclic compound भी नहीं होते, तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों ही ऑप्शंस गलत हैं। अग-, अगर हम बात करें ऑप्शन सी की, तो Carbohydrates को रिगार्ड किया जा सकता है पॉलीफंक्शनल कंपाउंड के तौर पे, क्योंकि Carbohydrates के अंदर तीन फंक्शनल ग्रुप शामिल हो सकते हैं। तीन फंक्शनल ग्रुप मतलब अलग अलग टाइम पे, जैसे कि अल्डिहाइडिक ग्रुप होगा या कीटोनिक ग्रुप होगा और साथ साथ में पॉलीहाइड्रोक्सी ग्रुप इसके अंदर शामिल होगा, तो ये पॉलीफंक्शनल कंपाउंड के तौर पे लिया जा सकता है। नन ऑफ दीज यहाँ पर रॉन्ग ऑप्शन है। Glucose is an example of, glucose की एग्जाम्पल क्या है, किस चीज़ की एग्जाम्पल है? तो ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. इसका मतलब हुआ कि छः कार्बन है तो इसको हेक्सोज कहा जाएगा। लेकिन आपने ये पढ़ा होगा कि ग्लूकोज और फ्रक्टोज ये फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स होते हैं। अगर नहीं पढ़ा तो आप सुन लीजिए, ग्लूकोज के अंदर अल्डिहाइडिक ग्रुप शामिल होता है और फ्रक्टोज के अंदर कीटोनिक ग्रुप शामिल होता है। इसीलिए ग्लूकोज को कहा जा सकता है हेक्सोज, क्योंकि अल्डिहाइडिक ग्रुप है तो ये कहा जा सकता है हेक्सोज एल्डोज। अगर फ्रक्टोज होता तो फ्रक्टोज को कहा जा सकता था हेक्सोज कीटोज। ये सारी बातें हम चैप्टर नंबर 18 की थ्योरी की वीडियोस के अंदर डिस्कस कर चुके हैं। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है Playlist की, वहाँ पे जाकर देख सकते हैं। अगर यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो ग्लूकोज का नाम हो जाएगा एल्डोज हेक्सोज, ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर है। एमसीक्यू नंबर 20 की बात करते हैं, which of the following is not an essential constituent of carbohydrate. इनमें कौन सा Carbohydrate का एसेंशियल यानी कि ज़रूरी कंपोनेंट नहीं है? तो Carbohydrates के अंदर कार्बन तो होगा ही और हाइड्रोजन भी होगा और हाइड्रेट आ रहे हैं यानी कि वाटर मॉलिक्यूल का तस्करा आ रहा है तो उसके अंदर ऑक्सीजन भी होगा, लेकिन इसके अंदर नाइट्रोजन शामिल होना ज़रूरी नहीं है। तो नाइट्रोजन हमारा सही आंसर है क्योंकि उन्होंने पूछा है नॉट एन एसेंशियल कंपोनेंट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एमसीक्यू में पूछा जा रहा है which of the carbohydrate is used in silvering of mirror. इनमें से कौन सा Carbohydrate है जिसको सिल्वरिंग ऑफ मिरर के लिए यूज किया जा सकता है? सिल्वरिंग ऑफ मिरर का मतलब यह है कि सिल्वरिंग ऑफ मिरर होती है अल्डिहाइडिक ग्रुप्स की वजह से और फ्री अल्डिहाइडिक ग्रुप्स की वजह से। तो फ्री अल्डिहाइडिक ग्रुप यहाँ पर कहाँ पे मौजूद है वो ज़रा चेक कर लेते हैं।
अल्डिहाइडिक ग्रुप उसके अंदर मौजूद होना चाहिए। फ्रक्टोज रॉन्ग ऑप्शन हो गया। सुक्रोज और स्टार्च में भी अल्डिहाइडिक ग्रुप मौजूद होता है लेकिन वो फ्री नहीं होता, जबकि ग्लूकोज के अंदर अल्डिहाइडिक ग्रुप बिल्कुल फ्री होता है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा option A glucose. Glucose is used as used in silvering of mirror. अब बात करते हैं एमसीक्यू नंबर 22 की। Which of the following carbohydrate is a disaccharide. इनमें कौन सा Carbohydrate है जो कि डाइसैकेराइड है? तो डाइसैकेराइड कौन सा है, यानी कि जो जब टूटेगा तो कम से कम दो Carbohydrates उससे फॉर्म होंगे। ग्लूकोज नहीं है, फ्रक्टोज भी नहीं है, इसका सही आंसर हो जाएगा माल्टोज। डाइसैकेराइड्स में हमसे पूछे जाते हैं सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज। ये तीन Carbohydrates ऐसे हैं जो कि हमसे बहुत फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं कि ये ओलिगोसैकेराइड हैं या कोई और से Carbohydrates हैं। स्टार्च, ग्लाइकोजन और सेल्यूलोज ये पॉलीसैकेराइड्स हैं, इनको भी फ्रीक्वेंटली पूछा जाता है। अब बात करते हैं 23 की। तो 23 में पूछ रहे हैं the essential component of our diet is. हमारी डाइट का, हमारे खाने का सबसे एसेंशियल कंपोनेंट कौन सा है? ग्लूकोज, फ्रक्टोज, स्टार्च या Carbohydrates. भाई सिंपल अल्फाज में Carbohydrates होने चाहिए। अब वो ग्लूकोज हो, फ्रक्टोज हो या स्टार्च हो, इससे क्या ही फर्क पड़ता है। आगे बढ़ते हैं, एमसीक्यू नंबर 24 पे बात कर रहे हैं, which is non reducing sugar. इनमें से कौन सा नॉन रिड्यूसिंग शुगर है? तो नॉन रिड्यूसिंग शुगर वो होता है जिसके पास कोई फ्री अल्डिहाइडिक ग्रुप मौजूद नहीं होता, या नॉन रिड्यूसिंग ग्रुप को हम इस तरह से बात कर सकते हैं कि नॉन रिड्यूसिंग ग्रुप जो होते हैं वो पॉलीसैकेराइड्स होते हैं, पॉलीसैकेराइड्स होते हैं या फिर सुक्रोज। ये दो चीज़ें ऐसी हैं जो कि नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स के अंदर आती हैं। इसके अलावा जो मोनोसैकेराइड्स हैं या ओलिगोसैकेराइड्स में सुक्रोज के अलावा जो भी है वो आएगा रिड्यूसिंग शुगर के अंदर। फिलहाल उन्हें नॉन रिड्यूसिंग शुगर का पूछा है तो नॉन रिड्यूसिंग शुगर में पॉलीसैकेराइड्स और सुक्रोज आएगा, तो ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा सुक्रोज। 25 पे बात करते हैं, Carbohydrates that reduce Tollens reagent और फेलिंग सॉल्यूशन आर कॉल्ड। वो Carbohydrates जो कि टॉलेंस रिएजेंट को या फेलिंग सॉल्यूशन को रिड्यूस कर देते हैं वो कहलाते हैं रिड्यूसिंग शुगर्स। 26 पे पूछ रहे हैं organic compounds that contain amine group and carboxylic group are called. वो ऑर्गेनिक कंपाउंड जिसमें अमाइनो ग्रुप और कार्बोक्सिलिक ग्रुप दोनों शामिल होते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है अमाइनो एसिड। अमाइन ग्रुप से साफ पता लग रहा है कि अमाइनो की बात होगी और कार्बोक्सिलिक एसिड है तो कार्बोक्सिलिक एसिड की वजह से इसका पूरा नाम हो जाएगा अमाइनो एसिड। अब अमाइनो एसिड बाई फंक्शनल होते हैं क्योंकि इसके अंदर दो फंक्शनल ग्रुप्स होते हैं और ये एम्फोटेरिक इन नेचर होते हैं। ये पूछा जाता है एमसीक्यूज के अंदर तो मैं लिख देता हूँ। ये बाई फंक्शनल होते हैं, बाई फंक्शनल होते हैं और ये होते हैं एम्फोटेरिक। एम्फोटेरिक मतलब डुअल इन नेचर होते हैं, एसिडिक और बेसिक प्रॉपर्टीज दोनों रखते हैं।
एमसीक्यू नंबर 27 में पूछा जा रहा है main structural feature of protein is. Protein का स्ट्रक्चरल फीचर जो मेन है वो कौन सा है? पेप्टाइड लिंकेज, ईथर लिंकेज या ईस्टर लिंकेज। तो इसका सही आंसर है पेप्टाइड लिंकेज, क्योंकि प्रोटीन बनता ही उस वक्त है जब Amino acids के दरमियान में पेप्टाइड लिंकेज हो। अगर पेप्टाइड लिंकेज ही नहीं होगी तो प्रो-, प्रोटीन का तसव्वुर एक महज ख्याल ही हो सकता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट एमसीक्यू पे। Protein when hydrolyse, when Proteins when hydrolysis yields, यानी Proteins को जब पानी के साथ में रिएक्ट करवाया जाता है, पानी के अंदर डिसॉल्व किया जाता है, तो क्या चीज़ प्रोड्यूस होती है? तो Proteins बनते हैं Amino acids से, तो इसीलिए जब Proteins की हाइड्रोलिसिस होती है तो Proteins के अंदर मौजूद समा-, तमाम पेप्टाइड लिंकेज के जितने भी बॉन्ड्स हैं वो सब टूट जाते हैं और Amino acids वापसी फॉर्म हो जाता है। तो ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर होगा। अब बात करते हैं एमसीक्यू नंबर 29 की। प्रोटीन कंटेन्स, Proteins के अंदर क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं? तो प्रोटीन Amino एसिड से मिलकर बना अगेन, तो कार्बन भी होगा, हाइड्रोजन भी होगा, यहाँ तक तो हमें पता है। साथ में सी डबल एच ग्रुप है उसके अंदर मौजूद, तो ऑक्सीजन भी होगा, और अमाइन ग्रुप मौजूद है तो नाइट्रोजन भी होगा। यानी हमारा सही आंसर होगा option D C H O N N. ये चार एलिमेंट्स ऐसे हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है Proteins के लिए। एमसीक्यू नंबर 30 में हमसे पूछा जा रहा है the structure of protein was first given by या इल्यूसिटेटेड बाय। Proteins का जो स्ट्रक्चर है वो सबसे पहले किसने प्रपोज किया था? तो इसका नाम था फ्रेडरिक सेंगर। पूरी स्पेलिंग हो जाएगी फ्रेडरिक, फ्रेडरिक सेंगर इसका पूरा नाम है। आगे बढ़ते हैं एमसीक्यू नंबर 31 में हमसे पूछा जा रहा है which of the following has maximum protein. इनमें सबसे ज़्यादा Proteins किसके अंदर शामिल होते हैं? तो सबसे ज़्यादा प्रोटीन शामिल होते हैं अंडे के अंदर, यानी एग के अंदर। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। अब बात करते हैं एमसीक्यू नंबर 32 की। Which of the following gives maximum energy in metabolic process. इनमें सबसे ज़्यादा एनर्जी कौन प्रोवाइड करता है मेटाबॉलिक प्रोसेस के अंदर? तो उसका सही आंसर है फैट्स। फैट सबसे ज़्यादा एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। 1 ग्राम फैट प्रोवाइड करता है 9 कैलोरीज ऑफ एनर्जी। सिमिलरली आपसे Proteins के बारे में या Carbohydrates के बारे में पूछा जा सकता है, तो 1 ग्राम प्रोटीन या 1 ग्राम Carbohydrate ये हमें देते हैं 4 कैलोरीज ऑफ एनर्जी। दोनों हमें देते हैं 4 कैलोरीज ऑफ एनर्जी। और यहाँ पर हम अपने चैप्टर के MCQs की, chemistry ऑफ लाइफ के चैप्टर के MCQs को एंड करते हैं। लेकिन क्योंकि आप MDCAT के अंदर अपीयर हो रहे हैं या ECAT के अंदर अपीयर हो रहे हैं, तो आपको ये बात मान लेनी चाहिए कि सिर्फ इतने MCQs कर लेना काफ़ी नहीं है, आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस की ज़रूरत है। और बहुत ज़्यादा MCQs की प्रैक्टिस के लिए डिस्क्रिप्शन में जाइए, एक लिंक मौजूद है जो कि आपको मकसद ऐप की तरफ ले जाएगा। वहाँ पर आप ECAT या MDCAT का कोर्स बाई कर लीजिए, जहाँ पे आपको 6000 MCQs मिल जाएंगे जिनकी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और मान लीजिए कि आप किसी MCQ में फंस गए तो आपको सोल्यूशंस भी मिल जाएंगे। तो अपनी तैयारी को और मदद, अपना, अपनी तैयारी को और बेहतर बनाइए। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।